48% से भी ज़्यादा ग्रोथ देखा जा रहा है भारत के Electric bus मार्केट के अंदर में। गवर्नमेंट का सपोर्टिव एक्शन, लोगों का एनवायरनमेंट के प्रति बढ़ता जागरूकता और साथ में दोस्तों लो मेंटेनेंस कॉस्ट कुछ ऐसे फैक्टर है जो हमारे यहाँ ईवी को बढ़ावा दे रहे हैं। पूरे वर्ल्ड में रिवोल्यूशन आ चुका है Electric व्हीकल मार्केट के अंदर में और दोस्तों आने वाले समय में भारत भी इसमें पीछे नहीं रहने वाला है। तो आज हम बात करने वाले हैं पांच ऐसी कंपनी के बारे में जो सिर्फ Electric bus का मैन्युफैक्चरिंग करती है और दोस्तों ये पांचों शेयर जो है हमारे मार्केट में पांचों कंपनी लिस्टेड है। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। पहली बार चैनल को विजिट किए, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना और कमेंट्स करके बताना वीडियो आज का कैसा लग रहा है। तो दोस्तों पहला जो कंपनी मैं बताने वाला हूँ टाटा मोटर्स है और टाटा मोटर्स के पास काफ़ी ज़्यादा ऑर्डर मिल रहे हैं Electric बसेस बनाने के लिए। तो दोस्तों पिछले छः महीने के अंदर में कंपनी के पास मल्टीपल ऑर्डर बना है, मिला है। ये कंपनी न केवल Electric bus के मार्केट में बल्कि इलेक्ट्रिक कार के मार्केट में दोस्तों काफ़ी ज़्यादा छाई हुई है और हर साल दो नए वेरिएंट ये मार्केट में लॉन्च करने वाले हैं। तो टाटा मोटर्स पे चाहे तो आप फोकस कर सकते हैं। प्रेजेंटली कंपनी का शेयर प्राइस 446 के आसपास चल रहा है। दोस्तों ये company car, sport utility vehicles, truck, bus से लेकर के और भी बाकी चीज़ों में जुड़ी हुई है। जो दूसरा मैं कंपनी बताने वाला हूं दोस्तों स्विच मोबिलिटी करके इनकी सब्सिडरी है और शेयर का नाम है अशोक लेलैंड। अशोक लेलैंड भी इलेक्ट्रिक व्हीकल को लेकर के दोस्तों काफ़ी ज़्यादा सीरियस है। रिसेंटली इनके पास भी कई ऑर्डर मिल रहे हैं, न केवल भारत बल्कि भारत के बाहर ग्लोबली भी कंपनी को काफ़ी ज़्यादा ऑर्डर रिसीव हुए हैं। तो अशोक लेलैंड की कंपनी है स्विच मोबिलिटी, सब्सिडरी कंपनी है और ये काफ़ी ज़्यादा ग्रो कर रही है ईवीज के मार्केट में। तो दोस्तों अशोक लेलैंड के बारे में यदि बात करें तो कमर्शियल व्हीकल के सेगमेंट में ये कंपनी काम करती है और वेल डिवर्सिफाइड इनका डिस्ट्रीब्यूशन रीच है। प्रेजेंटली स्टॉक प्राइस 167 के आसपास चल रहा है। जो थर्ड शेयर मैं बताने वाला हूं दोस्तों ओलेक्ट्रा ग्रीनटेक है शेयर का नाम और ये कंपनी ज़्यादातर अपना रिवेन्यू जो है जनरेट कर रही है प्रेजेंटली इनके Electric बसेस के डिवीजन में। आगे जाकर के ये कंपनी इलेक्ट्रिक ट्रक के मार्केट में भी एंटर कर रही है और दोस्तों हैदराबाद में इनकी जो है मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी है और ये कंपनी बहुत ज़्यादा ऑर्डर सिक्योर कर रही है और pure play electric vehicle company consider की जाती है। बीवाईडी जो कि दुनिया की बड़ी कंपनी है चाइना की, उनके साथ इनका पार्टनरशिप है और दोस्तों वहाँ से इनको टेक्नोलॉजी का सपोर्ट मिल रहा है। तो ये ओलेक्ट्रा ग्रीनटेक जैसे कंपनी को भी कंसीडर किया जा सकता है। प्रेजेंटली इनका शेयर प्राइस 623 के आसपास चल रहा है। अगला स्टॉक है जेबीएम ऑटो करके। दोस्तों जेबीएम करके इको लाइफ करके इनकी Electric बसेज आती है और इस कंपनी के बिना सोलारिस करके कंपनी है जिसको इन्होंने रिसेंटली एक्वायर किया, आ, उसमें स्टेक खरीदा। तो जेबीएम ऑटो भी कंपनी काफ़ी ज़्यादा सीरियस है और इसके भी बसेस आपको मार्केट में देखने को मिल जाते हैं। तो जेबीएम ऑटो का share price four forty, four fifteen के four hundred fifteen, fourteen के आसपास चल रहा है। ये company basically sheet metal components का मैन्युफैक्चरिंग करती है और अब ये कंपनी बस के मार्केट में उतर चुकी है।
पांचवा स्टॉक का नाम है दोस्तों यहाँ पर आइसर मोटर के बारे में मैं बात करूं। हालांकि प्रेजेंटली कोई बहुत ज़्यादा इनके पास Electric व्हीकल के ऑर्डर नहीं है, नई कंपनी उस तरह का, लेकिन दोस्तों इन्होंने भी वॉल्वो के साथ, इनकी स्वीडिश जो कंपनी वॉल्वो है उनके साथ पार्टनरशिप हुई है और बहुत जल्द हमारे मार्केट में ये Electric बसेस लॉन्च करने वाली है। तो अशोक लेलैंड ऑलरेडी इनके इलेक्ट्रिक, इनकी नॉर्मल बसेस मार्केट में एंट्री करती है। रॉयल एनफील्ड करके इनके पास जो है प्रीमियम आइकनिक ब्रांड है और ईवी के मार्केट में ये कंपनी भी एंटर करने वाली है। तो दोस्तों मैं पांच आपके पास ऐसी कंपनी के बारे में बताया जिनका Electric बसेस के बिजनेस में है। एक है ई आइसर मोटर, दूसरा जेबीएम ऑटो है, और उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर मैं दिखा दूँ जेबीएम ऑटो के बाद ओलेक्ट्रा ग्रीन टेक, अशोक लेलैंड और साथ में टाटा मोटर्स। तो इनमें कोई भी शेयर्स आपके पास पोर्टफोलियो में हो तो दोस्तों ज़रूर बताइएगा कमेंट्स करके। बहुत बहुत धन्यवाद ये वीडियो देखने के लिए।